हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार रेसिपी फ्रेंड्स, बहुत ही easy recipe है, लेकिन टेस्टी तो आप मत पूछिए। आप बनाएंगे तो खाते रह जाएंगे, इतना अच्छा इसका टेस्ट आता है। तो हाँ फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं छोले वाले pulao. आप इसे छोले rice भी कह सकते हैं। इस rice को आप टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं, बच्चे काफ़ी खुश हो जाएंगे। बहुत अच्छी लगती है खाने में। स्वाद तो मैं इसका आपको क्या ही बताऊं, बहुत ज़्यादा यम लगता है और इजी ये बहुत है। एकदम थोड़े से सामान में ये बनकर तैयार हो जाता है और प्रेशर कुकर में तो 10 मिनट में आपका ये rice तैयार हो जाएगा। बस स्टार्टिंग में जो तैयारी में आपको समय लगेगा, बाकी बनने में टाइम नहीं लगता। तो ये देखिए, मैंने छोले को क्या किया था, रात भर मैंने पानी में डाल के छोड़ दिया था फूलने के लिए और उसके बाद मैंने इसे उबाल लिया है। तो कुकर में हमें डाल के और 2 सीटी इसे लगा लेनी है ताकि छोले हमारे सॉफ्ट हो जाएं। तो जब इसे rice में हम ऐड करें तो ये एकदम सॉफ्ट रहें खाने में। तो ऐसे आपको करना है, फूलने के लिए आपको पहले डाल देना है। तो आप 3-4 घंटे के लिए भी डाल देंगे ना तो ये अच्छे से फूल जाएगा। तो मैंने रात में ही डाल दिया था और ये एकदम अच्छे से फूल गया था। उसी मतलब कुकर को मैं फिर से धो रही हूँ उसी में बनाने के लिए, आप देख रहे होंगे। तो ये वीडियो बनाने की पहले मतलब जो स्टार्टिंग में हमें तैयारी करनी पड़ती है वही तैयारी मेरी चल रही है। तो इसे इस क्लिप को भी मैंने आज जोड़ दिया है ताकि आप देख पाएँ कि किस तरह से मैं तैयारी करती हूँ या जो भी वीडियो बनाते हैं उनको किस तरह से तैयारी करनी पड़ती है। तो पूरा इस तरह से पहले तैयारी करनी होती है, उसके बाद ही वीडियो स्टार्टिंग फिर होती है। तो इस क्लिप को मैं नहीं जोड़ती, लेकिन आज इस क्लिप को भी मैंने जोड़ दिया है वीडियो में। तो फ्रिज से मैं टमाटर निकाल रही हूँ। तो जैसे टमाटर जो भी सामान लगेगा सब एक जगह पहले इकट्ठा कर लेना है और उसके बाद फिर हमारी रेसिपी चालू होगी। तो अभी मैं सारी चीज़ों को एक जगह रख रही हूँ। टमाटर निकाल लिया मैंने, धनिया पत्ती निकाल रही हूँ। तो धनिया पत्ती को मैंने डब्बे में रखा है फ्रेंड्स। तो इस तरह से अगर धनिया पत्ती को आप डब्बे में रखेंगे ना तो ये लंबे टाइम तक ख़राब नहीं होती। और अगर आप ऐसे ही रख देंगे तो सूख जाती है, या फिर आप पॉलीथीन में डाल के रख देंगे तो भी गल जाती है फ्रिज में धनिया पत्ती। और ऐसे डब्बे में रखेंगे ना तो एकदम ख़राब नहीं होती। और ये हरी मिर्च है, हरी मिर्च को भी मैंने डब्बे में रखा है। और ये हरी मिर्च 9-10 दिन पहले मैंने मंगाया था और एकदम ये ताज़ा है, जैसे लग रहा है आज ही का मंगाया है। बस आपको क्या करना है कि उसके डंठल को तोड़ के रखिएगा। मिर्च जब ख़राब होती है ना तो सिर्फ वो डंठल के चलते ख़राब होती है। अगर आप डंठल निकाल के मतलब रखेंगे ना तो कभी ख़राब नहीं होगी। आप सोच रहे होंगे कि आज मैं वीडियो में टिप्स बता रही हूँ, तो ये छोटे-छोटे टिप्स हैं, अगर आप करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। जल्दी से मिर्च जो है आपके ख़राब नहीं होंगे, धनिया पत्ती ख़राब नहीं होगी।
तो इस तरह से धनिया पत्ती को मैंने निकाल के और उसे भी अच्छे से पानी में डाल दे रही हूँ। तो जैसे अगर आप पानी में धो के रखें तो क्या कीजिएगा कि ड्राई होने के बाद में ही रखिएगा। अगर पानी रहेगा ना धनिया पत्ती में तो धनिया पत्ती जल्दी ख़राब होती है। तो मैंने ऐसे ही रख दिया था, मतलब ऐसे उसे पंखे के नीचे रख दिया था। जब ड्राई हो गया तो मैंने डब्बे में डाल के रख दिया था। बनाने से पहले मैं इसे धो रही हूँ। तो सबको क्या करेंगे, अच्छे से हम धो लेंगे, जिसको धोना है या फिर काट के मतलब धो लेंगे। तो सब तैयारी मेरी मेरी इधर लगभग हो गई है। ये देखिए, आप देख पा रहे होंगे, लेकिन कैमरा दूर है तो अच्छे से आपको दिख नहीं रहा ना, मतलब दिख नहीं रहा होगा। तो जब पूरी तैयारी हो जाएगी तो मैं आपको फिर दिखाऊंगी। तो ये देखिए, मैंने सारा सामान एक जगह इकट्ठा कर लिया। ये छोले एकदम अच्छे से पक गए हैं। ये देखिए, मैं हाथ से ऐसे कर रही हूँ तो ये अच्छे से एकदम मसल के आप देखेंगे तो एकदम अच्छे से ये पक चुके हैं। तो इस तरह से छोले हमें रखने हैं। और यहाँ मैंने लिया है दो प्याज, चार आलू, दो टमाटर, लहसुन, हरी मिर्च। तो इन सबको हमें काटना है। अभी मैंने ऐसे ही छिलके उतार के रखे हैं। धनिया पत्ती को मैंने पानी में डाल दिया है। तो अब क्या करना है कि इन सब चीज़ों को हमें एकदम बारीक बारीक से काटनी है। प्याज को, आलू को, हरी मिर्च को दो दो टुकड़ा करिएगा, एकदम छोटे छोटे मत काटिएगा। जैसे हरी मिर्च को ऐसे बीच से फाड़ के और उसे दो दो टुकड़ा कर दीजिएगा तो काफ़ी अच्छा लगता है देखने में rice में। प्याज को एकदम बारीक काटना है, टमाटर को भी बारीक काटना है ताकि गल जाए। rice में टमाटर खड़े खड़े नहीं दिखने चाहिए, एकदम अच्छे से गल जाए। तो मैं प्याज को काट रही हूँ, आलू को काट लेती हूँ। तो आलू को जैसे सब्जी के लिए हम काटते हैं बिल्कुल वैसे ही काटिएगा आलू को, न ज़्यादा बड़ा और न ज़्यादा छोटा। सारी चीज़ों को अच्छे से पहले काट लेते हैं, धो लेते हैं, उसके बाद बनाना स्टार्ट करेंगे। ये pulao बहुत अच्छा लगता है खाने में। इसके साथ अगर सब्जी ना भी रहे ना तो आप इसे आराम से ऐसे ही खा सकते हैं। बच्चे तो बिल्कुल ऐसे ही खा लेते हैं, उन्हें सब्जी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन मैंने इसके साथ मिक्स सब्जी बना रखी है। पहले मैंने मिक्स सब्जी बनाया, उसके बाद ये वीडियो स्टार्टिंग मैंने किया है। तो अब क्या करेंगे, सारी चीज़ों को काट के पहले धो लेंगे। धनिया पत्ती को भी अच्छे से बारीक बारीक काट लेंगे। तो इतना टाइम लग जाता है स्टार्टिंग में तैयारी करने में, और इसके बाद फिर जो वीडियो स्टार्ट हमारा होता है। तो इधर का कभी भी मैं क्लिप नहीं जोड़ती, लेकिन इस बार मैंने जोड़ दिया है। तो ये दोपहर का टाइम है फ्रेंड्स, खाने में ही मैं बना रही हूँ। अक्सर मैं मतलब टिफ़िन के लिए भी बनाया करती हूँ, बच्चे काफ़ी पसंद करते हैं इसे, इस rice को। तो खाने में बहुत अच्छा लगता है ये, क्योंकि इसी में मतलब rice में सब्ज़ी का टेस्ट, छोले का टेस्ट भी आ जाता है अच्छे से, और आपको मतलब सब्ज़ी की भी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, आप ऐसे ही खा लेंगे इसे आराम से। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ज़रूर बना के देखिएगा। अगर छोटे बच्चे हैं तो आप टिफ़िन के लिए भी बना के देखिएगा।
तो सारी चीज़ों को मैंने काट लिया और सबको मैं पानी में डाल के फिर से एक बार धो रही हूँ। स्टार्टिंग में भी मैंने धो लिया था एक बार आलू के छिलके उतारने के बाद, लेकिन काटने के बाद फिर से मैं डबल डबल धो रही हूँ। तो सारी चीज़ों को काट के अच्छे से मैंने धो के प्लेट में पूरा रख लिया है। अब क्या करना है कि अब फटाफट से बनाना स्टार्ट करेंगे। तो आज मैं चार गिलास चावल का बना रही हूँ फ्रेंड्स, और तीन लीटर का ये कुकर है। जैसे अक्सर मुझे कमेंट्स में कई लोग पूछते हैं कि कितने लीटर का कुकर है, तो मैं आपको पहले से बता दे रही हूँ कि यह तीन लीटर का कुकर है और इसमें चार गिलास चावल आराम से बन जाता है। मतलब मीडियम गिलास रहे तो, बड़े गिलास से मतलब चार गिलास बिल्कुल नहीं बन पाएगा, तीन गिलास बन पाएगा, लेकिन मीडियम गिलास अगर है तो उससे चार गिलास आराम से बन जाएगा। तो मैं चार गिलास का बना रही हूँ, तो इसमें इससे ज़्यादा नहीं बन पाता है। तो चार गिलास के लिए हमें कितना पानी डालना होगा मैं आपको जब चावल डालूँगी उसी टाइम मतलब बताऊँगी। तो ये देखिए मैंने खड़े मसाले लिए हैं, तेज़पत्ता लिया है, दालचीनी का एक टुकड़ा लिया है, गोल मिर्च लिया है, लौंग लिया है, एक बड़ी इलायची, जीरा और दो लाल मिर्च खड़े लिए हैं। तो इतना खड़े मसाले आपको लेने हैं। टमाटर को मैंने बारीक बारीक काट लिया, उधर छोले हो गए, ये आलू और प्याज हो गए। तो प्याज को लंबे आकार में काटिएगा, ऐसे छोटे आकार में मत काटिएगा। मिर्च लिया है, लहसुन को काट लिया है और धनिया पत्ती। तो लहसुन को आप घीस के मतलब कद्दूकस करके आप कूट के भी ले सकते हैं। मसाले में नमक लिया है, धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, बस इतना ही हमें लेना है, इससे ज़्यादा मसाले हमें नहीं डालने हैं। तो इधर मैंने अब गैस को ऑन करके और कुकर को चढ़ा दिया और यहाँ मैंने लिए हैं चावल। तो चावल को एकदम अच्छे से हम धो लेंगे। तो चावल को कम से कम तीन बार धोएंगे। तो इसी गिलास से मैंने लिया है। तो ये आप देख रहे होंगे मीडियम साइज़ का गिलास है, बड़े साइज़ का गिलास नहीं है। तो आप सोच रहे होंगे जब भी मैं चावल की वीडियो डालती हूँ तो इसी गिलास से नाप करती हूँ फ्रेंड्स। तो मतलब इसका कारण ये है कि इसी गिलास से जैसे मैं रेगुलर बनाती हूँ डेली में तो इसी गिलास से नाप करती हूँ, तो इसीलिए मैंने इसी गिलास से चावल लिया है। आपके पास जो हो आप इतने बड़े साइज़ का गिलास ले सकते हैं, कटोरी ले सकते हैं, मतलब जितना आपके घर में खपत हो, जितना बनाना हो आप उसी हिसाब से चावल लीजिएगा। अब यहाँ मैंने तेल डाल दिया, कुकर जैसे ही गर्म हुआ तो तेल डाल दिया। आप चाहे तो घी में भी बना सकते हैं या घी तेल मिला के भी बना सकते हैं या सिर्फ आप तेल तेल में भी बना सकते हैं। तो यहाँ कम से कम चार चम्मच हम तेल डालेंगे। तो मैंने तेल डाल दिया और तेल जैसे ही गर्म होगा तो इसमें जो हमने खड़े मसाले लिए हैं सारे खड़े मसाले हमें इसमें डाल देने हैं। और जो बड़ी इलायची है ना उसको तोड़ के डालिएगा ताकि उसका फ्लेवर जो है वो अच्छे से मतलब तेल में आ जाए, तो फिर rice में अच्छी खुशबू आएगी बड़ी इलायची की। तो उसे तोड़ के डालना है। तो सारे खड़े मसाले डाल देंगे और उसे हम थोड़ा सा अच्छे से भून लेंगे। और जैसे ही मसाले भून जाएं तो इसमें हम जो कटे हुए प्याज हैं उस प्याज को हमें डाल देना है। तो ये बड़े बड़ी इलायची डाला, तोड़ लिया था मैंने, तेज़पत्ता डाल दिया, दालचीनी डाला और ये सारे मसाले डाल दिए पूरे और इन्हें थोड़े से भून जाने देते हैं।
इसके बाद प्याज डालेंगे और प्याज जैसे ही हल्का भुन जाए फिर इसमें हमें आलू ऐड कर देने हैं ताकि आलू और प्याज जो है वो साथ साथ से भुन जाए। तो प्याज डाल दे रही हूँ मैं यहाँ, ये देखिए। तो प्याज को इस तरह से लंबे आकार में काट के और उसे अलग अलग कर लीजिएगा। ये देखिए, जैसे मैंने अलग अलग किया है वैसे अलग अलग कर लीजिएगा। गैस का फ्लेम मीडियम किया है ताकि जल्दी से जो प्याज है वो भुन जाए। हाई नहीं रखना है, नहीं तो क्या होगा, अभी स्टार्टिंग में हाई नहीं रखेंगे, नहीं तो क्या होगा, प्याज जो है एकदम से काले काले हो जाएंगे, जल जाएंगे। तो मीडियम आंच पे इसे लगातार चलाते हुए प्याज को भून लीजिएगा। तो जैसे ही लगे कि प्याज हल्के से भून गए तो आलू ऐड कर देना है और आलू को भी प्याज के साथ हमें थोड़ी देर भून लेना है अच्छे से। तो ऐसे भून के जब आप बनाएंगे ना तो बहुत अच्छा स्वाद आएगा इस rice का, छोले वाले rice का। और बिना भूने आप ऐसे ही पूरा डाल देंगे तो फिर बिल्कुल इसका स्वाद नहीं आएगा, खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो इस तरह से अच्छे से भून भान के और फिर आप बनाइए तो फिर देखिए इसका स्वाद। अब यहाँ क्या करेंगे, जैसे आलू और प्याज हमारा भून जाएगा तो ये छोले डाल देंगे। तो मैंने एक कटोरी छोले लिए थे तो ये फूल के इतने सारे मतलब हो गए। इसे काबुली चना भी कहा जाता है, बड़ा मतलब बड़ा वाला चना भी कहा जाता है, लेकिन ज़्यादातर इसे छोले ही कहा जाता है। तो छोले डाल के ऐसे लगातार चलाते हुए छोले को भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो ऐसे मैं भून लेती हूँ इसे। तो कम से कम चार पाँच मिनट हमें भूनना है। तो चार पाँच मिनट मैंने अच्छे से भून दिया। लहसुन और हरी मिर्च हमें इसी टाइम में डालना है, तो मैंने लहसुन और हरी मिर्च को डाल दिया। मिर्च और लहसुन को आप पहले मत डालिएगा, क्योंकि लहसुन अगर जल जाएगा तो फिर बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा टेस्ट। इसीलिए मैंने मिर्च और लहसुन को अभी डाला है ताकि ये थोड़े थोड़े भुने। स्टार्टिंग में डाल देंगे ना तो ये जल जाएंगे, तो जले हुए मिर्च और लहसुन बिल्कुल अच्छे नहीं लगते मतलब pulao में। अब टमाटर डाला और टमाटर को डाल के अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेंगे और इसके बाद फटाफट से यही हम मसाले डाल देंगे ताकि सारी चीज़ें मसाले के संग एक साथ अच्छे से भून जाए। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स कि आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, चम्मच एकदम छोटी है आप देख रहे होंगे। आधी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, बिल्कुल आधी चम्मच धनिया पाउडर हमें डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। गरम मसाला डालेंगे और लाल मिर्च डालेंगे। तो मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कीजिएगा, अगर आपको तीखा पसंद हो तो फिर आप ज़्यादा रखिएगा, नहीं तो फिर आप लाल मिर्च पाउडर यहाँ मत डालिएगा। जैसे बच्चों के लिए बना रहे हैं विशेषकर तो फिर मिर्च आप कम कर लीजिएगा। तो ऐसे मैंने पूरे सारे मसाले जो हैं वो मैंने डाल दिए। अब इन सबको एकदम अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और नमक बच गया है, बस हमें नमक डालनी है और इसके अलावा इसमें अब कुछ भी ऐड हमें नहीं करना है। और अच्छे से चलाते हुए कम से कम इसे हम चार पाँच मिनट के लिए फिर से भूनेंगे ताकि मसाले जो हैं एकदम अच्छे से भून जाए, मसाले का कच्चापन बिल्कुल भी rice में ना आए। अब नमक डाल रही हूँ मैं तो नमक आप मतलब स्वाद के अनुसार डालिएगा या चावल की जितनी मात्रा रहे उस हिसाब से नमक ऐड कीजिएगा। तो यहाँ मैंने नमक दो चम्मच डाल दिया छोटी चम्मच से और इसे भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगातार चलाते हुए इसे पहले मैं भून लेती हूँ, इसके बाद में इसमें हम चावल ऐड कर देंगे। तो चावल को धो के मैंने साइड में रख दिया था, अब यहाँ मैं चावल डाल रही हूँ। तो पूरा चावल को डाल के अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो पूरा चावल हाथ से मैं डाल रही हूँ, ये देखिए। तो चार गिलास मैंने लिया है, चार गिलास के चावल से ये छोले वाले जो pulao है ना, एकदम पूरा ऊपर तक भर के बन जाएँगे, उससे ज़्यादा इसमें नहीं बन पाता है। तो ये देखिए, ऐसे डाल के चावल को अच्छे से थोड़ा सा मिक्स करके ऐसे भून लीजिएगा। इस टाइम आप चाहें तो गैस को कम रखिएगा ताकि चावल जो है वो जले नहीं। अब पानी डाल देंगे। तो पानी फटाफट से यहाँ सात गिलास पानी डालना है हमें। जैसे चार गिलास चावल लिया है ना तो इसके लिए सात गिलास पानी डालेंगे। तो चलिए मैं फटाफट से सात गिलास पानी नाप के डाल देती हूँ। तो जिस बर्तन से चावल की नाप कीजिएगा ना, उसी से पानी की नाप कीजिएगा। ऐसा नहीं कि चावल अलग बर्तन से और फिर पानी अलग बर्तन से डाल दिए। तो ऐसे में क्या है कि बिगड़ जाएगा चावल, या तो फिर गीला हो जाएगा या कच्चा रह जाएगा। इसीलिए एक ही बर्तन से नाप के डालिएगा। तो पानी पूरा टोटल मैंने डाल दिया और डालने के बाद में ऐसे मिक्स कर लेंगे और इसका ढक्कन लगा के गैस का फ्लेम हम हाई कर देंगे और एक सीटी लगने देंगे। तो मैंने कई बार मतलब कई वीडियो में चावल की जो वीडियो मैंने डाला है तो कई बार मैंने बोला है कि चावल अगर ज़्यादा रहे तो गैस का फ्लेम हाई रखिएगा, चावल कम रहे तो गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। तो गैस का फ्लेम मैं एकदम हाई कर दे रही हूँ क्योंकि चावल ज़्यादा है, एक सीटी लगने देंगे, इसके बाद हम गैस को फटाफट से बंद कर देंगे। तो एक सीटी लग गई, गैस को मैंने बंद कर दिया, कुकर को अभी हम छोड़ देंगे बिल्कुल भी। और जब कुकर हमारा एकदम ठंडा हो जाएगा तब खोलना है। तो जैसे कुकर ठंडा हुआ तो मैंने इसका ढक्कन निकाल दिया था। तो ये देखिए एकदम ऊपर तक बनकर तैयार हुआ है। तो मैंने आपको बताया था ना कि इसमें चार गिलास का एकदम फूल बनता है। तो ऐसे थोड़ा सा चावल को ऊपर नीचे कर देंगे। इससे क्या होगा कि जो नीचे के चावल हैं वो थोड़े से ऊपर आ जाएँगे, क्योंकि नीचे के चावल जो हैं थोड़े से ज़्यादा कुक हो जाते हैं। तो ऐसे ऊपर नीचे कर देंगे तो ये एक बराबर हो जाएँगे। चावल एकदम अच्छे से पक गए हैं, ना कच्चे हैं और ना एकदम ओवर कुक हुए हैं। कुकर के चावल क्या है फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में अगर आप देखेंगे ना तो आपको लगेगा कि मतलब गीला है, गीला चावल बना है, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा वो भाप की वजह से लगता है और जैसे ही थोड़ा सा ठंडा होगा ना तो चावल एकदम फ्रेश खिले खिले हो जाते हैं। तो ऊपर से मैंने धनिया पत्ती डाल दी और इसे ढक दिया और इधर मैंने सर्व कर लिया। ये देखिए, तो ये हमारा आप देख रहे होंगे छोले वाला rice बनकर तैयार हो गया। यहाँ मिक्स सब्जी रखा है, यहाँ धनिया पत्ती की मैंने चटनी बनाई थी, तो उधर मैंने सॉस रख दिया है।
सीनू बोल रहा था कि मतलब सॉस रख देना तो मैंने सॉस रख दिया और ये हमारा झटपट मसाले वाला rice बनकर तैयार हो गया। तो आई होप आपको ज़रूर पसंद आएगा फ्रेंड्स। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। तो चलिए फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ, एक नए वीडियो में।